इंडिया ने और फाइनली टीम इंडिया ने कोई मैच जीता वरना ऐसा लग रहा था 92 की जर्सी के साथ पर्फॉर्मेंस भी 92 वाली शुरू कर दी टीम इंडिया ने और इंडिया मैच तो तभी जीत गई थी जब कोली बाई ने टोस जीता पगले सारे टोस थोड़ी ना रहेंगे एरसी भी थोड़ी है और पूरे मैच में सभी फैंस का कुछ ऐसा हल था मतलब इतना प्रैशर था तीन बार तो मैच देखते देखते टोलेट आ गई ध्यान से देखे इन दो चेहर को दिखने में बेसक से ये मासूम है लेकिन इन सकल के पीछे चुपाए एक हैवान इन दोनों ने मिलकर इंडियन फैंस को जितना पागल बनाया है कोई सोच भी नी सकता इन भाई साब को RCB ने 12 मैच खिला है और 12 मैच में भाई की बैटिंग से ज़्यादा तो भाई की चिंगम चल जाती दी और वहाँ आस्ट्रेलिया के लिए भाई ने तीन मैच में दो 50 मारी और 100 और इस साले के बारे में तो कुछ बोल भी मत पूर है आई पयल में इससे एक छक्का नहीं लगा और वहाँ पर अस्ट्रेलिया के लिए ऐसे छक्के मार रहा है जो कोई सोच भी नहीं सकता भाईया 2020 बिलकुल भी नॉर्मल नहीं है क्योंकि ना तो इस साल कॉली भाईया ने कोई ODI सेंशुरी मारी और ना बुम्रा भाईया ने कोई डंकी बोलिंग करी तो आप इसी से अंदाजा लगा सकते हो 2020 कैसा साल है इंडिया का बैटिंग के टाइम 150 तक ओके ओके मामला था और फिर कमेंटरी करने आते हैं संजे मांजर कर और उधर से बैटिंग करने आते हैं जड़ेजा और पांडिया भाईया दोनों ने मिलकर जो बोलर्स के साथ डांडिया खेली मजा ही आ गया और मुझे लगता है जो भी चैनल टीम इंडिया के मैच को टेली कास्ट करें टीम इंडिया को उन्हें बोलना चाहिए जैसे ही जड़ेजा बैटिंग करने आए तो संजे मांजर कर को कमेंटरी के लिए भेज दे क्यूंकि उनके सामने अलगी शक्तिया आ जाती है एक जमाना था जब इंडिया और अस्ट्रेलिया की सिरीज में स्लैजिंग होती थी लड़ाई जगड़ा होता था लेकिन अब देखने में क्या मिलता है पूरी सिरीज में अगर किसी ने सबसे ज़्यादा एग्रेशन दिखाया है तो वो है अपने शारदुल ठाकुर तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही ठेंक यू सो मच फॉर वाचिंग इस वीडियो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगयो अगर ये वीडियो अच्छी लगये तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलें